हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से आप सबका आपके यूट्यूब चैनल IGNOU GUIDANCE में बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे और आप अपने एग्जामिनेशन की तैयारी भी कर रहे होंगे। एग्जामिनेशन की जहां तक बात है, उसी सीरीज़ में हमारा ये वीडियो है। पिछले वीडियोज़ में हमने बहुत सारे क्वेश्चन पेपर्स उठाए हैं, उनके बारे में बताया है। अगर अभी आपने उनको नहीं देखा है तो देखिएगा। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है BCOS-184 यानी कि E-COMMERCE। ये पेपर बीकॉम जी के विद्यार्थियों के लिए होता है। तीन घंटे का पेपर होता है, सौ नंबर का, और पैंतीस नंबर लेके आना होता है आपको पास होने के लिए। पांच क्वेश्चन इसमें करने होते हैं और जो सभी प्रश्न हैं वो समान नंबर के हैं, बीस बीस नंबर के। चलिए देख लेते हैं <clears throat> किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। What do you mean by the E-COMMERCE? Differentiate between E-COMMERCE and traditional commerce. What is the impact of cyber security on E-COMMERCE? तो चूंकि ये पेपर का टाइटल ही है E-COMMERCE, तो आपको बेसिकली E-COMMERCE के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ना होगा। साथ ही साथ ट्रेडिशनल कॉमर्स और E-COMMERCE में क्या फ़र्क है, यानी कि जो सामान्य तौर पे जो हम खरीदारी करते हैं, E-COMMERCE करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, और जो आजकल E-COMMERCE का कॉन्सेप्ट है उसमें क्या फ़र्क है, इसके बारे में आपको बताना है। फिर साइबर सिक्योरिटी के ऊपर भी आपको बताना है कि क्या इम्पैक्ट पड़ा है E-COMMERCE में। और दूसरा क्वेश्चन भी साइबर सिक्योरिटी के ऊपर है, तो इस टॉपिक को आपको अच्छे से पढ़ना होगा। इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम के बारे में अच्छे से आपको यहाँ पे बताना है। जो ई पेमेंट आप करते हैं, चाहे वो यूपीआई के माध्यम से करते हों, नेट बैंकिंग के माध्यम से करते हों, क्यूआर कोड के माध्यम से करते हों, तो इन सब जो पेमेंट के माध्यम हैं उनके बारे में यहाँ पे बताना है। What is IT Act 2000? Compare the contrast IT Act 2000 and IT Amendment Act 2008। जो <clears throat> सूचना प्रौद्योगिकी का अधिनियम आया था 2000, और उसके बाद फिर इसमें कुछ परिवर्तन किए गए और 2008 में फिर से एक्ट लॉन्च किया गया। तो इन दोनों में क्या फ़र्क है उसको कंपेयर करना है, आपको बताना है किस संदर्भ में, IT act के संदर्भ में बताना है। ठीक है, तो ये भी टॉपिक आपको अच्छे से पढ़ना होगा। IT act के बारे में अच्छे से पढ़ना है, पेमेंट गेटवेज के बारे में अच्छे से पढ़ना है, साइबर सिक्योरिटी के बारे में पढ़ना है, E-COMMERCE के बारे में पढ़ना है, क्योंकि जो क्वेश्चंस हैं इनके आसपास ही आते हैं। बी टू बी जो बिजनेस होता है या बी टू सी जो बिजनेस होता है, इसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है, अंतर क्या है इनमें, और what are the advantage and disadvantage of both, इन दोनों में क्या फ़ायदे हैं क्या नुकसान है, इसके बारे में भी बताना है। तो इस पे भी आपको फोकस करना है। E-COMMERCE का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है B to B business, B to C business. फिर briefly comment on the following statements, कुछ स्टेटमेंट दिए हैं उसमें आपको अपने कमेंट्स लिखने हैं। Digital signature are more authentic than electronic signature. The malicious software is which induce cyber crimes, online web based learning in schooling that happens over the internet, app store are an important aspect of E-commerce business. तो ये चार टॉपिक दिए हुए हैं, इनके बारे में आपको अपना स्टेटमेंट, अपना मत लिखना है। फिर यहाँ पे आपको फ़र्क करना है स्पूफिंग और स्निफिंग के बारे में, आरटीजीएस और एनईएफटी के बारे में, ई नैम एंड जेम के बारे में, cyber forensic and cyber crime के बारे में। फिर है symmetric encryption and asymmetric encryption, इसके बारे में आपको अंतर बताना है। इसी तरह से शॉर्ट नोट्स आपको लिखना है, एप्लीएट ट्रिब्यूनल के बारे में, ई टेलिंग मॉडल्स क्या हैं, ई पब्लिशिंग सर्विसेज क्या होती हैं, ऑनलाइन एंटरटेनमेंट क्या होता है, मोबाइल डेवलपमेंट फ्रेमवर्क्स क्या होते हैं। तो बेसिकली ये जो पेपर है वो इन्हीं सब पे आधारित है, जहाँ पे E-COMMERCE के बारे में फोकस किया गया है, साइबर सिक्योरिटी के बारे में, पेमेंट सिस्टम के बारे में। इन सब टॉपिक्स को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना होगा। और ऑलरेडी हमारे चैनल पे कुछ वीडियोस हमने इन पे बना के डाले हैं, आप एक बार उनको देखिएगा, आपको काफ़ी मदद मिल जाएगी। और इस वीडियो का जो हमारा मुख्य उद्देश्य है वो यही है कि अगर आपने ये पेपर ले रखा है तो आपको पता हो कि परीक्षा में किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, कितने सेक्शन होते हैं, कितना समय आपको मिलेगा, कितने मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, किस तरह से प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये जो वीडियो है इसके माध्यम से आपको अपने एग्ज़ाम के प्रिपरेशन में काफ़ी मदद मिलेगी। एक चीज़ यहाँ पे और बताना ज़रूरी हो जाता है कि ज़्यादातर जो प्रश्न आपके टेन नंबर्स के होते हैं उनमें लगभग तीन सौ शब्दों में प्रश्नों का उत्तर लिखना होता है। तीन सौ शब्दों से आशय होता है लगभग पच्चीस से तीस लाइनें या फिर दो पेज मान लीजिए, ठीक है। और जो क्वेश्चंस आपके पाँच नंबर के होते हैं यहाँ पे लगभग डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों के बीच प्रश्नों के उत्तर लिखना होता है। और अगर हम उसको वैसे कंपेयर करें तो लगभग एक से डेढ़ पेज हो जाता है। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें, ऐसा ना हो कि आप किसी एक प्रश्न का उत्तर आप बहुत अच्छे से जान रहे हैं तो आपने बहुत ज़्यादा समय उसके उत्तर लिखने में लगा दिया, कॉपी पूरी उसी से भर दी और बाकी प्रश्न ही आप नहीं कर पाए, तो ऐसी स्थिति में आपका ही नुकसान है, क्योंकि उस पर्टिकुलर प्रश्न के उत्तर से आपको उतने ही नंबर मिलेंगे जितने नंबर का वो पेपर है, है ना। वो जो प्रश्न है, मान लीजिए बीस नंबर का प्रश्न है तो उसमें बीस में से आपको अठारह मिल जाएगा, उन्नीस मिल जाएगा, लेकिन अगर आप बाकी प्रश्न नहीं करेंगे तो फिर आपके नंबर्स बहुत कम हो जाएंगे। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है, इसलिए मैंने यहाँ पे इस बात का जिक्र किया। तो, अ, इस हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। व्हाट्सअप का जो हमारा ग्रुप है उससे जुड़ जाइए, Telegram से जुड़ जाइए। यहाँ पे भी हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स बताते हैं IGNOU के बारे में, और साथ ही साथ हमने बहुत सारे जो आपके पेपर्स हैं उनकी पीडीएफ फाइल्स भी तैयार की हैं, जहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड आंसर्स हैं।
पिछले सालों में पूछे गए प्रश्नों के उत्तर हैं। उन अगर आप उनको बाय करते हैं, परचेज करते हैं, तो आपके एग्जाम के प्रिपरेशन में आपको काफ़ी मदद मिल सकती है। चलिए मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।